बिहार के सियासत में उपेंद्र Kushwaha के खिचड़ी की चर्चा इन दिनों तेज है। उपेंद्र Kushwaha जिस तरीके से नीतीश तेजस्वी के ऊपर अटैक कर रहे हैं और बल जो है वो भारतीय जनता पार्टी को मिल रही है, उसके बाद इस बल में जो चार चांद है वो उपेंद्र Kushwaha लगाने दिल्ली पहुंच गए हैं। उपेंद्र Kushwaha भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से मुलाकात कर रहे हैं। आज उपेंद्र Kushwaha दिल्ली पहुंचे और गृह मंत्रालय में उन्होंने Amit Shah से मुलाकात की है। इस दौरान उनके साथ भारतीय जनता पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और सांसद संजय जायसवाल भी मौजूद रहे हैं। निश्चित तौर पर जब इन तमाम नेताओं की मुलाकात हुई है तो चर्चा बिहार में आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर ज़रूर हुई होगी। क्या कुछ हुआ दिल्ली में और उपेंद्र Kushwaha कौन सा सियासी कार्ड खेल रहे हैं, हम जानेंगे अपने वरिष्ठ सहयोगी गणेश सम्राट से। गणेश, ये कौन सी खिचड़ी, कौन सा प्लेइंग कार्ड उपेंद्र Kushwaha तैयार कर रहे हैं?
देखिए, उपेंद्र Kushwaha के पास अब bjp के अलावा कोई विकल्प नहीं बचता। और उपेंद्र Kushwaha ने जो अपने सियासी जो फैसला लिया था नीतीश कुमार से अलग होने का, उस फैसले में bjp के तरफ से जो लाइनअप था वो संजय जायसवाल कर रहे थे, क्योंकि उस वक्त वो bjp के प्रदेश अध्यक्ष थे और उनके कहने के बाद ही, संजय जायसवाल के कहने के बाद उपेंद्र Kushwaha ने जनता दल यूनाइटेड के अंदर नीतीश कुमार के सामने बगावत खड़ा किया। उपेंद्र Kushwaha को उम्मीद थी कि शायद इस बीच jdu का एक बड़ा धाड़ा उनके साथ चला जाएगा, लेकिन उम्मीद पूरी नहीं हुई। हुआ ये कि जब उपेंद्र Kushwaha जनता दल यूनाइटेड से अलग हुए तो वो अकेले पड़ गए। हालांकि बाद में bjp के नेताओं ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। खुद जो bjp के प्रदेश अध्यक्ष उस वक्त थे मौजूद संजय जायसवाल, वो उपेंद्र Kushwaha से मिलने उनके आवास पे गए, बातचीत हुआ। Amit Shah इस बीच बिहार आने वाले थे, तो चर्चा ये थी कि Amit Shah की मौजूदगी मौजूदगी में उपेंद्र Kushwaha Amit Shah के साथ मिलेंगे, गठबंधन करेंगे, अपने अगले भविष्य की रणनीति तय करेंगे। इस बीच उपेंद्र Kushwaha ने अपनी पार्टी का निर्माण कर लिया था। उस वक्त Amit Shah से मुलाकात नहीं हुई थी। हालांकि Amit Shah से दिल्ली में जो गुपचुप तरीके से jdu में रहते हुए उपेंद्र Kushwaha की बातचीत हो रही थी, लेकिन अब उपेंद्र Kushwaha से पहली दफे nda से अलग होने के बाद, jdu से रिश्ता तोड़ने के बाद उपेंद्र Kushwaha Amit Shah से मिलने के लिए गृह विभाग पहुंचे हैं। जो Amit Shah से आज उनकी मुलाकात हो रही है, उसके बाद यह कहा जा रहा है कि अब उपेंद्र Kushwaha चाहते हैं कि भाजपा इस बात को लेकर श्योर कर दे कि आगे 2024 के चुनाव में उनकी पार्टी है वो कितने सीटों पर चुनाव लड़ेगी, उनके गठबंधन का फॉर्मूला क्या होगा, या उपेंद्र Kushwaha अकेले चुनाव लड़ेंगे चिराग पासवान की तरह नीतीश कुमार को डैमेज करने के, तो उपेंद्र Kushwaha नीतीश कुमार के साथ साथ राजद को डैमेज करेंगे।
क्या लगता है गणेश कि उपेंद्र Kushwaha एक सिक्योरिटी भी लेने गए हैं, क्योंकि प्रदेश अध्यक्ष बिहार में भारतीय जनता पार्टी ने सम्राट चौधरी को बनाया और सम्राट चौधरी भी उसी जाति से आते हैं जिससे उपेंद्र Kushwaha.
बिल्कुल आर्यन, हम यही बताने जा रहे थे कि तो उस वक्त जो बातें चल रही थी और ये कहा जा रहा था कि अगर उपेंद्र Kushwaha jdu से अलग होंगे तो उपेंद्र Kushwaha अपने पार्टी में, संगठन में उन्होंने अपनी नई पार्टी शुरू की और नारा क्या दिया, बिहार का मुख्यमंत्री कैसा हो, उपेंद्र Kushwaha जैसा हो। उपेंद्र Kushwaha jdu से अलग क्यों हुए? अच्छे पोजीशन में रहने के लिए, क्योंकि jdu ने उनको एमएलसी बनाया हुआ था, संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष बनाया हुआ था। इन तमाम चीज़ों से वो खुश नहीं थे। वो चाहते थे कि सरकार में उनकी हिस्सेदारी हो, सरकार में हिस्सेदारी नीतीश कुमार के बाद हो या नीतीश कुमार से पहले हो, जो संभव नहीं था। नीतीश कुमार अपने बाद तेजस्वी यादव को उत्तराधिकारी बना दिए थे और यही बात उपेंद्र Kushwaha खटक रही थी। और जब उपेंद्र Kushwaha को लगा कि जब बात mhagathbandhan में नहीं बन पाएगी, अब दाल नहीं गलेगा, तो वो bjp का रुख कर रहे थे। लेकिन उपेंद्र Kushwaha को उस वक्त बड़ा झटका लगा, उनके उम्मीदों पर पानी फिर गया। सपना जो उपेंद्र Kushwaha ने देखा था वो चकनाचूर होते हुए दिखा जब bjp ने सम्राट चौधरी का नाम प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर आगे किया तो bjp के अंदर यह चर्चा हो गई कि सम्राट केवल bjp के प्रदेश अध्यक्ष नहीं है, बॉस ही नहीं है, बल्कि नीतीश कुमार से टक्कर लेने वाला सीएम का चेहरा भी है। क्योंकि जिस जाति की बात की जाती है, जिस एक अच्छे वोट बैंक की बात की जा रही है, उसमें सम्राट फिट बैठ रहे थे। बिहार में bjp को एक चेहरा की जरूरत थी और पिछले कई सालों से bjp बिहार में यादव समीकरण साध चुकी थी। यादव चेहरे पर दाव लगाया लेकिन सफलता नहीं मिली। तो अब bjp चाहती थी कि बैकवर्ड में हम जाएं, अति पिछड़ा में भी दाव लगाया लेकिन सफलता नहीं मिली। तो सम्राट चौधरी एक बड़ा तुरुप का पत्ता bjp के हाथ में थे और उपेंद्र Kushwaha को यह लगता था कि सम्राट चौधरी को bjp ज़्यादा तवज्जो नहीं देगी, क्योंकि उस वक्त बिहार विधान परिषद के वो नेता विरोधी दल थे। तो उपेंद्र Kushwaha को ये इस बात का इल्म थोड़ा भी नहीं था कि सम्राट उनसे बेहतर कर सकते हैं या पार्टी की नज़र में आ जाएंगे। तो उपेंद्र Kushwaha के पास उम्मीद थी कि bjp उन्हें ज़्यादा तवज्जो देगी, लेकिन उनकी उम्मीद उस वक्त टूट गई जब सम्राट चौधरी को bjp ने अपना नेता सीधे तौर पर प्रमोट कर दिया। bjp के अंदर आज भी सम्राट चौधरी को लोग मुख्यमंत्री के उम्मीदवार मान के चल रहे हैं।
अच्छा, एक आखिरी सवाल लेंगे, बहुत छोटे शब्दों में जानकारी लेना चाहेंगे। ये जो तस्वीरें हैं उपेंद्र Kushwaha की Amit Shah से मुलाकात करने जाने के दौरान की, कितना चुभेगा जनता दल यूनाइटेड?
देखिए, ये तस्वीरें नहीं चुभेगी, क्योंकि ललन सिंह और पूरी jdu, nitishkumar खुद ये बातें पहले से कहते आ रहे हैं कि upendra kushwaha jdu में रहकर दिल्ली जाते थे, लेकिन वो जे दिल्ली में क्या करते थे, किन नेताओं से मिलते थे, ये सब पहले से पता है। तो jdu को ये नहीं चुभेगा, लेकिन उपेंद्र Kushwaha के लिए मुश्किल जरूर है। उपेंद्र Kushwaha Amit Shah से मिलने गए हैं तो पहले उन्होंने वक्त लिया है उपेंद्र Kushwaha Amit Shah से मिलने का, और उसके बाद Amit Shah से मिलने की मंजूरी मिली है, क्योंकि Amit Shah अपने घर पे नहीं बुलाए हैं मिलने के लिए, पार्टी दफ्तर में यह मुलाकात नहीं हो रही है। ये मुलाकात विभाग में हो रही है, गृह विभाग में हो रही है जहाँ के वो मंत्री हैं, तो सीधे तौर पे बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल बातें नहीं होगी और ना ही उपेंद्र Kushwaha आकर ये बातें बताएंगे कि क्या कुछ बातें हुई है। उपेंद्र Kushwaha सीधे ये जरूर कहेंगे कि बिहार की स्थिति ठीक नहीं है, इसलिए Amit Shah से मिलने पहुंचे थे, लॉ एंड ऑर्डर के मामले पर मिलने पहुंचे थे। तो क्योंकि विभाग का मामला है, गृह मंत्रालय से जुड़ा हुआ मामला है, तो हर कोई उनकी बातों पर यकीन कर लेगा। लेकिन Amit Shah विभाग में बैठकर सियासी समीकरण को लेकर उपेंद्र Kushwaha को बहुत ज़्यादा आश्वस्त नहीं करने वाले हैं कि आगे लोकसभा चुनाव में आपको क्या वजह दी जाएगी, कितना जगह दिया जाएगा पार्टी में, संगठन में, गठबंधन में। तो उपेंद्र Kushwaha के लिए मुलाकात एक शुरुआती औपचारिकता हो सकती है। आर्यन।
देखिए, निश्चित तौर पर तस्वीरें भले ही जनता दल यूनाइटेड को न चुभे, लेकिन जो खिचड़ी उपेंद्र Kushwaha तैयार कर रहे हैं, इस खिचड़ी में जो तड़का है ना, वो Amit Shah को लगाना है। और किस समीकरण में उपेंद्र Kushwaha बिहार के अंदर भारतीय जनता पार्टी के साथ nda में फिट बैठेंगे, इसको लेकर भी जो सवाल होंगे ना, वो आज उपेंद्र Kushwaha जरूर Amit Shah से पूछेंगे और जवाब जो भी मिले, लेकिन बात यही कहा जाएगा कि बिहार में जो अपराध बढ़ रहा है इसको लेकर मुलाकात Amit Shah से की गई है। आप बने रहे फर्स्ट बिहार झारखंड के साथ, खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहे।